तो आइए स्वागत करता हूँ आप सभी का इस वीडियो में। सो बेसिकली इस वीडियो में लोग क्या बात करने वाले हैं, 3D animation से मदद से इस वीडियो में लोग बेसिकली बात करेंगे कि किस प्रकार H2 O2 के साथ रिएक्ट करके H2O molecules का फॉर्मेशन करता है या फिर water molecules का फॉर्मेशन करता है। तो थियोरेटिकली तो हम सभी जानते हैं कि H2 जब O2 के साथ रिएक्ट करता है तो H2O का फॉर्मेशन होता है, लेकिन 3D animation की मदद से हम लोग किसी भी टॉपिक के बारे में अच्छे से समझ सकते हैं और ये हमारे लिए काफ़ी क्यूरियस भी होता है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार H2 O2 के साथ रिएक्ट करके वाटर का फॉर्मेशन करता है। तो मैं आपको बता दूं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों ही नॉन मेटल्स है और दोनों के पास ही इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट सेल में सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इसे एक और इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत होती है ताकि अपना डुप्लेट पूरा कर सके। उसी प्रकार ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में सेल में सिर्फ 6 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और उसे 2 इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए होते हैं ताकि वो भी अपना ऑक्टेट पूरा कर स्टेबल रह सके। इसलिए दो हाइड्रोजन एटम्स ऑक्सीजन के साथ covalent bond बनाकर H2O molecules का फॉर्मेशन करते हैं। covalent bond बेसिकली ऐसा बॉन्ड है जो कि इलेक्ट्रॉन्स के शेयर करने पर बनता है, यानी कि हाइड्रोजन जब दो एटम्स ऑफ हाइड्रोजन जब एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे ऑक्सीजन के साथ तो ऑक्सीजन का तो ऑक्टेट ऑलरेडी पूरा हो जाएगा और ऑक्सीजन जो दो इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन के कारण क्या होगा, हाइड्रोजन का भी डुप्लेट पूरा हो जाएगा। इसीलिए क्या होगा कि वे तीनों स्टेबली हो जाएंगे और एक तरह से H2O molecules का फॉर्मेशन कर देंगे। तो बेसिकली गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को ऐसे वीडियोस चाहिए तो आप लोग किस प्रकार के कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। धन्यवाद।